हाई फ्रेंड्स मैं मयूर स्वागत करता हूँ आपका एक और बार फिर से फोटोग्राफी पर्शेप्शन में फ्रेंड्स जब हम शेटर प्रियोरिटी पे कोई फोटो लेते हैं या अगर हम जब हमारे कैमरा की शेटर स्पीड जब धीरे होती है तब कोई फोटो लेने के लिए हमें एक ट्राइपोड की ज़रुरत होती है क्योंकि अगर हम स्लो शेटर स्पीड पे हम अपने हाथ से फोटो लेंगे तो हो सकता है हमारा कैमरा थोड़ा हिल जाए कैमरा थोड़ा शेक हो जाए जिससे की फोटो में बलर आने की संभाव ना होती है तो फ्रेंट्स उसी चीज को अवइड करने के लिए हमें एक ट्राइपोड की ज़रुत होती है तो फ्रेंट्स उसी के लिए मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ एक ट्राइपोड की अन्बोक्सिंग करें एक kodec tripod की unboxing जो कि एक बहुती lightweight tripod है और youtube के लिए बहुती best option है और youtube के लिए बहुत ही सस्ते में और बढ़िया option है, तो friends यह है हमगा tripod, Kodac का tripod है, ये मैंना online तो नहीं लिया यहीं store से लिया है, तो friends शुरू करते हैं इसकी unboxing तो friends यह है Kodac T210 Tripod ये वैसे तो ये Tripod Outdoor और Travelers के लिए एकदम Best Option है और यहां YouTubers के लिए भी लिखा हुआ है Selfie Generation तो आईए शुरू करते हैं इसकी Unboxing ये मुझे मैंने यहीं से ये Store से पर्सेस किया है और ये मुझे 1300 में बढ़ा है यहां पर 1300 ये है Mobile Holder और कुछ भी नहीं है ये है Bag Kode की Branding और ये Shoulder पर भी हम इसको Hang कर सकते हैं काफी अच्छा बैग है क्वालिटी बहुत अच्छी है बैग की पिलाल के लिए बैग को रख देते हैं साइड में So friends ये है हमारा Tripod तो चलिए हम इसको Open Full Open अगर के देखते हैं So friends ये है Tripod ये है इसके Locks आप इसको जहां भी इसकी हाइट रखनी है वहां रखके इसको Lock कर सकते हैं ताकि इसकी हाइट पर Lock हो जाए पुरा फाइबर का है लेकिन ये अंदर से जो इसके Stand है ये Steel के है उपर जो कवर है ये फाइबर है ये हमें इसको खोल के पहले Lock करना पड़ेगा तो फ्रेंड्स ये है Pen यहां हम यहां हम फिक्स कर सकते हैं अपना DSLR और इसको खोल के हम निकल सकता है ये और यहां पर हम DSLR पर इसको फिट करके बापिस इस तरह से इसको फिट कर सकते हैं और ये है इसकी मॉवमेंट और जब हमें Lens Cap अगर लेनी हो तो हम DSLR को ऐसे रख सकते हैं लेकिन जब हमें portrait लेना हो तो हम यह भी shoot कर सकते हैं और friends यह है bubble leveler तांकि हमको पता चले कि हमारा camera या हमारा phone जो है वो level पर है या नहीं so friends तेरा सु रुपे में तो बहुत ही better quality का tripod है यह और actually दो bubble leveler है एक यहाँ पर भी है और एक यहाँ पर भी है so friends यह था हमारा kodek का tripod जो की तेरा सु रुपे में बहुत ही better और durable option है हर beginner के लिए हर यूट्यूबर beginner के लिए या फिर photographer beginner के लिए और बहुत ही lightweight है carry करना easy है कहीं पर भी आप जाईए साथ में ले जाना बहुत ही easy है और इतना expect नहीं किया था कि इतना lightweight होगा यह लेकिन यह बहुत ही lightweight है और durable भी है अगर camera किसी angle पर अगर हमको fix करना है जहां से shake now वो भी है तो फ्रेंड्स यह था हमारा codec का tripod जिसकी आज हमने unboxing की और फ्रेंड्स सोरी एक बात बताना भूल गया आपने कई tripod में देखा होगा कि mobile phone holder साथ में नहीं होता है या फिर हमें अलग से लेना पड़ता है लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि इसके साथ ही यह mobile phone holder भी दिया हुआ है आप यहाँ करके आपाना mobile fix कर सकते हैं इस तरह से आप चाहें तो यहाँ से भी fix कर सकते हैं और यहां से भी fix कर सकते हैं जैसे भी आप चाहें कि यह हमारा mobile phone holder भी fix हो चुका है इसके उपर इसके उपर इसके यह था हमारा codec का tripod एक बहुत better option beginners के लिए 1300 रूपे में तो इससे best option तो कोई नहीं हो सकता इसकी unboxing मिलते हैं next वीडियो में photographic related कोई दूसरा की unboxing लेकर फ्रेंड तक के लिए thank you see you soon